सभी भैया बहन को दीदी का प्रणाम। आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्षितिज पाठ्य पुस्तिका से पाठ चौदह केदारनाथ अग्रवाल। हम सर्वप्रथम केदारनाथ जी के जीवन का परिचय करते हैं कि उन्होंने अपना जीवन किस प्रकार से सुचारू रूप से चलाया और उनका कवि भाव कैसे उद्गृत हुआ और उन्होंने किस प्रकार की रचनाएँ लिखी और उनका जीवन परिचय क्या है। केदारनाथ अग्रवाल का जन्म उत्तर प्रदेश के बांदा ज़िले के कमासीन गाँव में सन 1911 में हुआ। उनकी शिक्षा इलाहाबाद और आगरा विश्वविद्यालय से हुई। केदारनाथ अग्रवाल पेशे से वकील रहे हैं, अर्थात उनका जो काम था वो वकीलाई था। उनका तत्कालीन साहित्य आंदोलनों से गहरा जुड़ाव रहा है। सन 2000 में उनका देहांत हो गया। केदारनाथ अग्रवाल ने अनेक प्रकार की रचनाएँ लिखी, जिसमें मुख्य थी नींद के बादल, युग की गंगा, फूल नहीं रंग बोलते हैं, आग का आईना, पंख और पतवार, ए मेरी तुम, मार प्यार की थाफें और कहे केदार खरी खरी। ये उनकी प्रमुख काव्य कृतियाँ थी। इस प्रकार से उन्होंने अनेक प्रकार की रचनाएँ और भी लिखी, लेकिन केदारनाथ अग्रवाल को प्रगतिवादी धारा के प्रमुख कवि माने जाते हैं। यहाँ पर जो हमें कविता दी गई है चंद्र गहना से लौटती बेर, इसमें कवि ने प्रकृति के प्रति अपने गहरे लगाव को व्यक्त किया है कि वह एक चंद्र गहना से नामक स्थान से लौट रहा है और लौटते हुए जब वो प्रकृति में किसानों को और खेतों को लहलहाते हुए देखता है, चारों तरफ़ हरियाली देखता है, तो उसकी तरफ़ आकर्षित होता है और इसी भाव को वो वहाँ पर वर्णन करता है। देख आया चंद्र गहना, देखता हूँ दृश्य अब मैं, मेड़ पर इसकी खेत की बैठा अकेला एक बीते के बराबर, यहाँ हर टिगना चना बांधे मुरेठा शीश पर, छोटे गुलाबी फूल का सजकर खड़ा है। अर्थात के यहाँ पर जो कवि है वो इस इसके भाव से व्यक्त करना चाहता है कि जब कवि चंद्रगहना से लौटता है, अर्थात कि जब वहाँ से आता है तो वो बेर कविता के प्रस्तुत पंक्तियों में कहते हैं कि गाँव की सुंदरता का बड़ा ही मनोहर उल्लेख करते हैं। वे चंद्रगहना नामक गाँव घूमने गए हुए थे और जब वे वापस आ रहे थे तो उन्हें रास्ते में एक खेत दिखाई देता है। अभी उनकी ट्रेन को आने में बहुत समय था। इस कारण वो खेत की प्राकृतिक सुंदरता को निहारने के लिए एक खेत के मेड़ पर, जहाँ पर कि अब मेड़ किसको बोलते हैं कि दो रास, दो खेतों के बीच में एक छोटा सा रास्ता बना हुआ होता है, उसको हम मेड़ बोलते हैं। खेतों में उगी फसलों तथा पेड़ों पौधों को देखने लगते हैं। आगे कवि कहते हैं कि मैंने चंद्रगेना नामक गांव देख लिया है, अब मैं इस खेत की मेड़ पर बैठकर खेत की प्राकृतिक सुंदरता का भी लाभ उठाता हूँ। अर्थात देख आया मैं चंद्रगेना, अर्थात कि चंद्रगेना एक गांव जो है मैं उसको देख करके आया हूँ। अब मैं आगे का और दृश्य देखता हूँ कि मेड़ पर इस खेत के बैठा अकेले, अब मैं इस मेड़ की जो ये खेत की जो मेड़ है उस पर मैं अकेला बैठा रहना चाहता हूँ। एक बीते के बराबर यहाँ हरा टिगना चना, अर्थात कि जो यहाँ पर एक जो चना है वह टिगने के बराबर है। आगे एक चने के पौधे का बड़ा ही सजीला मानवीकरण करते हैं और कहते हैं कि एक बीते है ना, एक पंजे की लंबाई के बराबर, ज़्यादा से ज़्यादा एक फुट की लंबाई वाला ये हरा चने का पौधा खेतों के बीच लहलहा रहा है। चने के पौधे पर गुलाबी रंग के फूल खिले हुए हैं। जो चने का जो पौधा होता है उसमें कौन से कलर के फूल आते हैं? गुलाबी रंग के। तो उसके अंदर गुलाबी रंग के पौधे फूल खिले हुए हैं और उन्हें देखने से ऐसा लग रहा है मानो कोई दूल्हा पगड़ी पहनकर सज धज करके शादी के लिए तैयार हो रहा हो, जैसे कि सजकर खड़ा है, अर्थात के कोई दूल्हा पगड़ी पहनकर शादी में जाने के लिए तैयार हो रहा हो। पास ही मिलकर उगी है बीच में अलसी हठीली, देह की पतली कमर की है लचीली, नीले फूल को सिर पर चढ़ाकर कह रही है जो छुए ये, अर्थात कि दू हृदय को दान उसको, अर्थात कि वो कह रही है कि जो नीले फूल को सिर पर चढ़ाकर जो मुझे छू ले मैं उसको ये दान दूंगी। अर्थात कि कवि कहता है कि अलसी का जो पौधा होता है वो बहुत ही पतला होता है और थोड़ी सी हवा के कारण भी उनमें हिलने लगता है और वो इधर से उधर झुकता रहता है, झुककर फिर खड़ा हो जाता है। इसीलिए कवि ने उसे यहाँ देह की यानी देह यानी शरीर, शरीर की पतली और कमर की लचीली कहा गया है। उन्होंने चने के पौधे के पास में ही उगे हुए अलसी के पौधों को नायिका के रूप में दिखाया गया है। उनके अनुसार ये नायिका बहुत ही जिद्दी यानी कि हठीली है, हठीली है।
इसीलिए हठ पूर्वक इसने चने के पौधे के मध्य अपना स्थान बना लिया है। और इन पौधों में नीले रंग के फूल खिले हुए हैं। अलसी के जो पौधे हैं उसमें कैसे नीले रंग के फूल खिले हुए हैं, जो ऐसे प्रतीत हो रहे हैं मानो नायिका अपने हाथों में फूल पकड़कर अपने प्रेम का इजहार कर रही हो। जो इसके प्रेम को स्वीकार करेगा वो इस पर अपना प्रेम लुटाने के लिए तैयार खड़ी है। अर्थात के इस पद्यांश के माध्यम से कवि कह रहा है कि जो ये अलसी का पौधा है उसको देह रूपी अर्थात के मानव के शरीर से यहाँ पर तुलना की गई है कि जिस प्रकार से पतली कमर लचीली है और उसके जो उप अपनी उसकी जो देह की है वो क्या है, लचीली है और वो चने के पास में ही उग गई, अर्थात उसने हठ पूर्वक अपना स्थान वहाँ पर बना लिया है। और सरसों की न पूछो हो गई सबसे सयानी, हाथ पीले कर लिए हैं ब्याह मंडप में पधारी। फाग माता मास फागुन आ गया है आज जैसे। अर्थात कि यहाँ पर और सरसों की न पूछो, अब उसने अलसी और चने का वर्णन करने के बाद में कवि ने अब सरसों का वर्णन किया है और कहता है कि यहाँ पर जो सरसों की तुलना है वो एक नई नवेली दुल्हन से की गई है कि वो अपने हाथ पीले करके, जैसे कि एक नई नवेली दुल्हन अपने हाथों में हल्दी लगाए अर्थात हाथ पीले किए हुए वह मंडप में सज धज कर जब मंडप में आती है तो कितनी सुंदर लगती है। तो यहाँ सरसों की तुलना भी नई नवेली दुल्हन से है की गई है। खेतों में चने इस प्रकार से लग रहे हैं जैसे कि वो अपने, वह कह रही है कि सरसों सरसों का जो पौधा है वो जब नई नवेली दुल्हन के बीच में खड़ा है तो वो ऐसा लग रहा है जैसे कि यहाँ पर उसे ऐसा लग रहा है जैसे उसने अपनी धीरे धीरे प्राकृतिक सुंदरता में, अर्थात कि उसने जो सरसों के जो फूल होते हैं उसके अंदर जो सरसों जो थोड़ी सी बड़ी हो गई है, अर्थात कि अपनी यौवन अवस्था को धारण कर लिया है और उसके सिर पर क्या है, पीले फूल लग रहे हैं और अपने पीले फूलों के कारण चने और अलसी के बाद में वो नई नवेली दुल्हन प्रतीत हो रही है। सरसों के पौधे पूरी तरह से बढ़ चुके हैं और उन पर पीले रंग के फूल भी खिल चुके हैं। ये पीले पुष्प सूर्य की रोशनी में किसी नई नवेली दुल्हन के हाथों की तरह चमक रहे हैं। सरसों की फसल पक चुकी है, इसलिए कवि कहते हैं कि कन्या शादी के लायक हो चुकी है और अपने हाथ पीले करके इस खेत रूपी मंडप पे बैठा हुआ है।
और अपने हाथ पीले करके मंडप में पधारी। ऐसे लग रहा है जैसे फागुन का महीना स्वयं फाग होली के समय गाए जाने वाला गीत गा रहा है। देखता हूँ मैं स्वयंवर हो रहा है, प्रकृति का अनुराग अचल हिल रहा है। इस विजन में दूर व्यापारिक नगर में प्रेम की प्रिय भूमि प्रिय भूमि उपजाऊ अधिक है। अर्थात कवि कहता है कि कवि ने गाँव की प्राकृतिक सौंदर्य की तुलना शहर से भी की है कि देखता हूँ मैं स्वयंवर हो रहा है, अर्थात कि मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर लोगों के पास इतना भी वक्त नहीं है कि वो इस प्राकृतिक सौंदर्य का लाभ उठा सके निरंतर, और इसमें इसलिए उनके मन में प्रेम का भाव बाहर नहीं आ पाता कि चारों तरफ सुनसान स्थान होने के बावजूद भी खेतों में इतना प्राकृतिक सौंदर्य भरा है कि ऐसा लग रहो लग रहा है मानो यहाँ कोई स्वयंवर चल रहा हो। सभी सज धज के खड़े, अर्थात सब अच्छे कपड़े अच्छे तैयारी से वहाँ पर खड़े हुए हैं और मंडप भी सजा हुआ है। कन्याएँ सजकर अपने हाथ में फूलों की माला लेकर दूल्हे का चुनाव कर रही है। यहाँ लड़कों लड़की से सरसों एवं अलसी के पौधों को संबोधित किया गया है, जबकि दूल्हे से चने के पौधों को संबोधित किया गया है। ज, ऐसा दृश्य देखकर कवि के अंदर भी प्रेम भावना जागने लगती है। इसीलिए कवि ने कहा है, व्यापारिक नगर से दूर प्रेम की ये प्रिय भूमि अधिक उपजाऊ है। और पैरों के तले एक पोखर उठ रही इसमें लहरिया, नील तल में जो उगी है घास भूरी, ले रही वह भी लहरिया। एक चांदी का बड़ा सा गोल खंबा, आँख को है चमकता है कहीं पत्थर किनारे पी रहे चुपचाप पानी, प्यास जाने कब बुझेगी। चुप खड़ा बगुला डुबाए टांग जल में, देखते ही मीन चंचल ध्यान निंद्रा त्यागता है। अर्थात के कवि कहता है कि जब वह सूर्य की रोशनी का बड़ा ही सुंदर वर्णन करता है और मेड़ पर जहाँ बैठा हुआ है उसके दूसरी ओर स्थित तालाब के जल में हवा में सात लहरें उठ रही है, उसके साथ ही बगल में उगी भूरी घास भी यूँ हिलने लगती है, मानो आकाश में पतंगे उड़ रही हो। जब तालाब के जल में सूर्य की किरणें पड़ती है तो उसका प्रतिबिंब जल पे एक चांदी के खंभे की तरह दिखाई देता है, जो कवि की आँखों में निरंतर चमक रहा है और लेखक को उसकी ओर देखने में मुश्किल हो रही है।
दूसरी तरफ तालाब के किनारे कई पत्थर पड़े हैं। जब जब तालाब में लहरें उठ रही है तब तब तालाब का जल जाकर पत्थर को भिगो रहा है। अर्थात के जब हवा चलती है और तालाब के किनारे कई पत्थर भी पड़े हुए हैं और जब ये तालाब में से लहरें उठती है तो उन उन पत्थरों को छूती है और ऐसा लगता है जैसे कि वो लहरें उन पत्थर को गीला कर रही हो। ऐसा प्रतीत होता है मानो पत्थर चुपचाप पानी पी रहे हों, परंतु अभी तक भी उनकी प्यास नहीं बुझी है और पता नहीं कब उनकी प्यास बुझेगी। इस तरह कवि ने अपनी पंक्तियों में प्रकृति का बड़ा ही सुंदर मानवीकरण किया है। कवि देखता है कि कुछ बगुले ऐसे खड़े हैं मानो वो जल में पैर डुबाए खड़े खड़े से सो रहे हों, लेकिन जैसे ही जल के अंदर कोई मछली हिलती डुलती महसूस होती है, दिखाई देती है, तो अपनी चोंच से तेजी से जल के अंदर डालकर वो मछली को पकड़कर निगल जाते हैं। और दूसरी तरफ जल के ऊपर एक काले रंग के सिर वाली चिड़िया ऊपर चक्कर लगाने लगती है। तालाब के जल में मछली जब नजर आती है तो जल के अंदर मछली नजर आती है। वह बिजली को तेजी से अपने सफ़ेद पंखों के सहारे जल को चीरती हुई गोता लगाकर अंदर चली जाती है और उस मछली पर टूट पड़ती है और उस मछली को वह काले से माथे पर चिड़िया अपनी पीली चोंच में दबाकर अपने आकाश में दूर उड़ जाती है और इस प्रकार से वह अपने शिकार करने में सफल हो पाती है। अर्थात के कहते हैं कि जो जो सारे से अर्थात के जो बगुले हैं वो पानी के अंदर ऐसे खड़े हैं अपनी लंबी टांगों पर जैसे कि वो सो रहे हों, लेकिन जब जल के अंदर उन्हें थोड़ी बहुत भी हलचल दिखाई देती है और मछली की इधर उधर के आहट दिखाई देती है तो वह वह फट से अपना शिकार पकड़ लेते हैं और आकाश में उड़ जाते हैं। सभी भैया बहन को दीदी का प्रणाम। आज हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगला भाग अब अगले भाग में पढ़ेंगे। धन्यवाद।